नमस्कार दोस्तों, PluginIndia चैनल पे आपका स्वागत है। हम इशू ट्रैकर एपिसोड नंबर 10 लेके आए हैं आपके लिए और इस हम महीने भी हमारे पास काफ़ी इंटरेस्टिंग issues हैं आपके लिए पॉपुलर EV companies को लेकर के। इशू ट्रैकर वो जगह है जहां पर हम आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में होने वाले प्रॉब्लम्स और issues के बारे में बताते हैं, रियल वर्ल्ड में होने वाले प्रॉब्लम्स और उनके लिए क्या solutions मिले हैं। अगर आपके पास कोई इशू है तो आप डेफिनेटली हमारे forums पे डाल सकते हैं, शायद कोई और आपको हेल्प कर सके। और अगर आपके पास कोई इशू का सोल्यूशन हो तो वो भी ज़रूर हमारे forums पे डालिए ताकि वो किसी और के मदद आ सके। इसी के साथ हम शुरू करते हैं पहला इशू। सबसे पहले हमारे पास है प्रथमेश गर्ग, जो मुंबई से हैं, हमारे YouTube चैनल मेंबर रहे हैं चार साल से भी ज़्यादा। और फाइनली सितंबर 2021 में उन्होंने अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल ख़रीदी Revolt RV400। Revolt दो फ्लेवर्स में आती है, 400 और 300। RV 300 एक हब मोटर है और RV 400 mid drive belt driven motorcycle है। आ, प्रथमेश 3300 किलोमीटर चला चुके हैं और कहते हैं कि उनकी रोज़ की रनिंग कुछ 100 किलोमीटर के आसपास है, जो कि काफ़ी अच्छी रनिंग है। एक बिजी डे रहता होगा उनका। तो इतने टाइम में उन्होंने काफ़ी चीज़ें नोटिस की है, ऑब्जर्व की है और एक लिस्ट है उनके पास आठ issues की जो उनकी Revolt RV 400 में उनको आए हैं। आइए देखते हैं वो issues क्या हैं। तो सबसे पहले जब आप आ, देखेंगे एक पिक्चर हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर एक बोल्ट है चैसी का जो निकल चुका है। ये एक लाइफ थ्रेटनिंग इशू है और डेफिनेटली ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए, लेकिन प्रथमेश के साथ ऐसा हुआ और ये बोल्ट निकल गया। अगला इशू ये है कि कभी-कभी सडनली उनका जो कंसोल पे एसओसी मीटर है वो ज़ीरो परसेंट हो जाता है और फिर वापस लौट भी आता है। तो ये एक ट्रबलसम चीज़ है, यूज़र को हर वक्त पता होना चाहिए कि उसकी बैटरी में कितना चार्ज है और ये इन्फॉर्मेशन ऐसे ही मिट नहीं जाना चाहिए। तीसरा इशू उन्हें मडगार्ड्स के लेकर के है, जो काफ़ी आवाज़ करते हैं जब वो गाड़ी चलाते हैं और ब्रेक लगाते हैं। खास करके जब वो ब्रेक लगाते हैं तो बहुत वाइब्रेशन होती है और उन्हें ऐसे लगता है कि पूरा कोन सेट ढीला है। उनका चौथा इशू ये है कि बेल्ट में से आवाज़ बहुत आती है और वो समझते हैं कि ये एक मेजर इशू नहीं है लेकिन एक डिज़ाइन फ्लॉ है, लेकिन कंपनी ज़रूर कुछ कर सकती है इसे रिफाइन करने के लिए। पांचवा इशू ब्रेक पैड और डिस्क पैड के बारे में है, जो एक कुकू आवाज़ करता है धीमे स्पीड्स पे और इसे सॉर्ट करना ज़रूरी है। छठा इशू उनका हेडलाइट को लेकर है, जिसकी ब्राइटनेस और इंटेंसिटी बहुत कम है। वो चाहते हैं कि कंपनी इसे इम्प्रूव करे। सातवां इशू साइड स्टैंड को लेकर है, जो उन्हें लगता है ज़रा भी स्ट्रांग नहीं है और बेंड हो जाता है और एक क्लैकिंग नॉइज़ करता है, और जब वो उसे ज़मीन पे गाड़ी को रखते हैं और जब वो गाड़ी से उठते हैं तो भी एक बड़ी क्लैकिंग आवाज़ आती है। तो ये डेफिनेटली एक डिस्टर्बिंग चीज़ है और आ, अच्छी क्वालिटी आ, नहीं बताती। आठवां इशू उनको एक फिर से लाइफ थ्रेटनिंग इशू हुआ, जहां गाड़ी चलाते चलाते उनकी ब्रेक फेल हो गई और सडनली ब्रेक ब्रेक लीवर एकदम लिम्प हो गया और कुछ दो बार उन्हें ब्रेक पंप करने के बाद फिर ब्रेक चालू हो गई और उनकी गाड़ी स्टॉप होने लगी और उसके बाद उन्हें ये इशू नहीं आया। लेकिन ये एक बहुत ट्रबलसम चीज़ है, एक डिज़ाइन फ्लॉ है जो वो चाहते हैं कि कंपनी ज़रूर इसके बारे में कुछ करे। तो दोस्तों, क्या solutions हैं इस इशू के लिए, प्रथमेश ने क्या किया? सबसे पहले तो बोल्ट का इशू, प्रथमेश ने इमीडिएटली ऑटो रिपेयर शॉप में गए और एक स्पेयर बोल्ट लेके उसमें लगा दिया, क्योंकि एक लाइफ एंड डेथ इशू है और वो डेफिनेटली जीना चाहते हैं। आ, दूसरे issues के लिए वो अपनी गाड़ी को service सेंटर लेके गए और उनको जो solutions दिए गए वो ये थे। सबसे पहले बोल्ट अवेलेबल नहीं था। आ, service सेंटर ने कहा कि इसको ऑर्डर करने के लिए एक हफ्ते से एक महीना तक लग सकता है और ये एक साधारण छः नंबर का एलन की बोल्ट है और कंपनी बहुत ज़्यादा समय लगाती है, वो कहते हैं कि स्पेयर्स ऑर्डर करने के लिए। दूसरा सोल्यूशन उन्हें था ज़ीरो परसेंट एस ओ सी हो जाना और टेक्नीशियन ने कहा कि ये कुछ कॉम्प्लिकेटेड इशू लगता है जिसको सॉल्व करने के लिए उन्हें पूरी गाड़ी खोलनी पड़ेगी। प्रथमेश ऐसा नहीं करना चाहते थे, तो उन्होंने कुछ तहकीकात की और उन्हें पता चला कि तीन कॉन्टैक्ट पिन होते हैं जिससे सेंटर कॉन्टैक्ट पिन एसओसी का डेटा देता है कंसोल को, और ये जब बैटरी चलते चलते हल जाती है तो पिन का कॉन्टैक्ट छूट जाता है और एसओसी ज़ीरो हो जाता है। लेकिन अगर उस पिन को बेंड कर दिया जाए एक या दो डिग्री तो शायद वो कॉन्टैक्ट ना छोड़े और एसओसी दिखते रहे। लेकिन वो ऐसे पिन को बेंड नहीं करना चाहते थे और एक सिंपल वन पिन फिक्स के लिए भी अपनी पूरी गाड़ी खोलना नहीं चाहते थे, तो इस इशू को उन्होंने रिजॉल्व नहीं किया। उनका तीसरा इशू मडगार्ड की नॉइज़ को लेकर था और उन्हें कहा गया कि ये नॉर्मल बिहेवियर है, शॉक एब्जॉर्बर से नॉइज़ आ रही है और ये नॉर्मल बिहेवियर है। लेकिन प्रथमेश को नहीं लगता कि ये नॉर्मल है, लेकिन क्योंकि ये एक लाइफ और डेथ मैटर नहीं है तो उसको चला रहे हैं और उसे मैनेज कर रहे हैं। चौथा इशू बेल्ट की आवाज़ के साथ था, जिसे वो समझते हैं कि ये एक साधारण नॉर्मल चीज़ है क्योंकि ये एक डिज़ाइन इशू है और बेल्ट आवाज़ करता ही है हाई स्पीड्स पर, लेकिन वो चाहते हैं कि कंपनी कुछ काम करे और इसे रिफाइन करे। पांचवा इशू उनको ब्रेक पैड और डिस्क पैड को लेकर के था, जो उन्होंने गाड़ी को बहुत थॉरली वॉश कराया और इसके बाद ये इशू चला गया। लेकिन वो कहते हैं कि दूसरे रिवोल्ट चलाने वालों को भी ऐसे issues आते हैं और उनका भी ब्रेक पैड पूरा फिनिश हो गया था और रिप्लेसमेंट कंपनी के पास नहीं था, जिस वजह से टेक्नीशियन को बाहर से दूसरे ब्रेक पैड लाकर उसे एडजस्टमेंट करके लगाना पड़ा, क्योंकि ये एक लाइफ और डेथ इशू है और इस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं आनी चाहिए। ये क्रिटिकल स्पेस जो है कंपनी को स्टॉक में रखने चाहिए हर service सेंटर पे, ना कि एक हफ्ता या एक महीना लग जाए उस पार्ट को, छोटे से पार्ट को लाने के लिए।
छठा प्रॉब्लम उनको लाइट की इंटेंसिटी का था और वो कहते हैं कि डेफिनेटली कंपनी इसके बारे में कुछ कर सकती है और फिक्स कर सकती है, अभी तक उन्हें कोई रिस्पांस नहीं मिला है। सातवां इशू साइड स्टैंड को लेकर के था और उन्होंने कहा कि ऑयलिंग करने से और पार्किंग स्विच को आ, को स्क्रू को टाइट करने से ये ठीक हो जाता है, लेकिन ये दिखाता है कि ये एक चीप क्वालिटी पार्ट है और वो चाहते हैं कि company better quality parts use करे। आठवां इशू ब्रेक को फेल होने वाला इशू था कि चलाते चलाते उनकी ब्रेक सडनली लूज़ हो गई। उन्हें बताया गया कि ये एक एयर गैप आ जाने की वजह से होता है और आ, कई और यूज़र्स को भी ये प्रॉब्लम आया है, लेकिन फिर वो प्रॉब्लम चला भी जाता है। हाउएवर उन्हें लगता है कि ये ऐसे issues नहीं आने चाहिए, ये एक डिज़ाइन फ्लॉ है और कंपनी को डेफिनेटली वर्क करके इसे निकालना चाहिए। इस इशू को हम ओपन रखते हैं क्योंकि कई प्रॉब्लम्स हैं जो सॉल्व नहीं हुए हैं। अगर आपको इनमें से किसी के लिए एक सोल्यूशन है या आपको भी ये प्रॉब्लम है तो हमने इस इशू की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, ज़रूर वहाँ जाइए और देखिए और अपने कमेंट्स और थॉट्स भी ऐड कीजिए। प्रथमेश की ये कमेंट्स थी इन issues और solutions को देख करके कि टेक्नीशियंस अच्छे हैं, नॉलेजेबल हैं, उनके पास टूल्स हैं लेकिन स्पेयर पार्ट्स नहीं हैं। और PluginIndia ने भी ये देखा है कि कई EV companies स्पेयर पार्ट्स का सही स्टॉक अपने वर्कशॉप्स और service सेंटर्स में नहीं रखती है या नहीं रख पाती है और उन्हें चाहिए कि ये बोल्स्टर करे और डेफिनेटली ये सप्लाई चेन रिलेटेड इशू है जिसे उन्हें सॉल्व करना ज़रूरी है। आ, क्योंकि प्रथमेश जैसे कई यूज़र्स हैं जो कई सालों से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को फॉलो कर रहे हैं, फाइनली उन्होंने इलेक्ट्रिक व्हीकल ली है इस उम्मीद में कि उनका experience petrol vehicle diesel vehicle से बेटर होगा, लेकिन उल्टा ही हो रहा है और उन्हें फ्रस्ट्रेशन फेस करना पड़ रहा है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो प्रॉमिस है एक better superior ride quality comfort, साथ में पर्यावरण को भी बचाने का, तो वो प्रॉमिस पे डिलीवर करना ज़रूरी है और companies को चाहिए कि इस तरफ डेफिनेटली एफर्ट्स करें। इस तरह के पार्ट्स नॉट अवेलेबल वाले प्रॉब्लम को हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। दोस्तों हमारा अगला प्रॉब्लम है Ather 450X को लेके। एक ईवी एंथुजियास्ट है मिस्टर प्रदीप, जिन्होंने 18 अगस्त अपने बर्थडे को अपनी एथर मंगाई थी और ऑलरेडी वो 5000 किलोमीटर्स चला चुके हैं। प्रदीप का एक्सपीरियंस उन्होंने कुछ पंक्तियों में हमें बताया है, एक वीडियो बनाकर हमें बताया है। संक्षिप्त में उनके issues ये थे। सबसे पहले ब्रेक पैड्स उनके घस गए थे। सो प्रदीप जेपी नगर के शोरूम में गए थे अपनी गाड़ी को, अपनी एथर को service कराने के लिए। ये उनकी पहली service थी और वहाँ उन्हें सबसे पहला इशू ये बताया गया कि उनके ब्रेक्स ब्रेक पैड्स घसा गए हैं।
उन्हें ये भी बताया गया कि उनके पास ब्रेक पैड स्टॉक में नहीं है और स्टॉक में आते आते एक हफ्ता लग जाएगा। तो उन्हें ये कहा गया कि वो नज़दीक के सात किलोमीटर दूर दूसरे service सेंटर और शोरूम में चले जाएं और एक आदमी को उनके साथ भेजा गया। प्रदीप ने उन्हें ये भी पूछा कि क्या आगे के ब्रेक पैड्स भी ठीक हैं, तो उन्हें बताया गया कि स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल नहीं हैं, लेकिन वो 500 किलोमीटर और इन पैड्स के साथ अपनी गाड़ी चला सकते हैं। अगली पॉइंट उनको ये बताया गया कि उन्हें ब्रेक प्लेट भी बदलनी पड़ेगी क्योंकि पैड्स के घिस जाने के बाद प्लेट्स भी घिसने लगी थी और कई सारे स्क्रैचेस उन्हें बताए गए जिसके वजह से जो ब्रेक पैड्स घसने के वजह से हो गए थे। प्रदीप को एक ये भी इशू था कि उनकी स्टीयरिंग बहुत स्टिफ थी और उन्होंने इस वजह से गाड़ी को service में दिया। तो service सेंटर ने सोल्यूशन क्या दिया प्रदीप को कि सबसे पहले उनके ब्रेक पैड्स बदल दिए गए और दूसरा उन्हें एक एडवाइस दी गई कि गाड़ी चलाते समय ज़रा भी ब्रेक ब्रेक लीवर को टच नहीं करना है क्योंकि हल्के से भी टच में ब्रेक एंगेज हो जाती है और फिर ऐसे ही प्रॉब्लम्स आते हैं जैसे कि ब्रेक पैड और ब्रेक पैड होल्डर घस जाना। और दूसरे लोगों को service सेंटर में बताया गया कि 2000, 5000, 8000, 11000 किलोमीटर में भी ये सिमिलर प्रॉब्लम्स आते हैं। ये सब होने के बाद प्रदीप का service एक्सपीरियंस कैसे रहा? सबसे पहले उन्होंने बताया है कि service बहुत ही स्लो रही। दूसरी बात यह है कि पार्ट्स अवेलेबल नहीं थे। तीसरी बात, जिस service के लिए वो गए थे जो कि फर्स्ट service बेल्ट service थी, वो की ही नहीं गई। चौथी बात, उन्हें एक नून टाइम दिया गया था डिलीवरी के लिए, वो छः बजे गए तो भी उनकी व्हीकल रेडी नहीं थी और वॉश नहीं की गई थी, service नहीं की गई थी। उन्हें उन्होंने ख़ास रिक्वेस्ट किया था कि उनकी गाड़ी को चार्ज कर दिया जाए ताकि वो उसे घर ले जा सके और उसे चार्ज भी नहीं किया गया था। तो हम आते हैं पांचवी बात पे कि प्रदीप को गाड़ी एक दिन और उन्हें देनी पड़ी ताकि उसे वो service और डिलीवर कर सके। कॉस्ट डिटेल्स और कस्टमर फीडबैक। प्रदीप को टोटल 2400 रुपीज़ का खर्चा हुआ इस service में, जो कि वो बताते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए बहुत ही एक्सपेंसिव है क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में बहुत कम मूविंग पार्ट्स होते हैं, तो ये कॉस्ट इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज़, उन्हें उन्होंने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है जिसकी वजह से उन्हें पिकअप और डिलीवरी ऑप्शंस नहीं है, लेकिन उन्हें लगता है कि ख़ुद गाड़ी को ले जाना और लाना ज़्यादा जल्दी और कन्वीनियंट हो जाता है। उन्हें ये भी लगता है कि लोगों को अच्छी तौर से इन्फॉर्मेशन दी जानी चाहिए कि किस तौर से गाड़ी को यूज़ किया जाए, जैसे कि ये ब्रेक्स की बात है कि सेंसिटिव होते हैं ब्रेक्स और टच करने पर भी एंगेज हो जाते हैं, तो ऐसी गलतियां लोग ना करें और ये गलती बहुत ही एक्सपेंसिव गलती ना हो जाए। प्रदीप को ये भी लगता है कि service सेंटर की service की स्पीड बहुत ही स्लो है और शायद कंपनी को डिलीवरीज रोक लेनी चाहिए जब तक कि वो service और स्पेयर पार्ट्स की अवेलेबिलिटी को रैंप अप नहीं कर सकते और तभी जाके उन्हें और डिलीवरीज करनी चाहिए। तो प्रदीप बेसिकली गाड़ी के साथ उन्हें कोई कंप्लेन नहीं है, वो अपनी एथर के साथ खुश है, हालांकि उन्हें रेंज थोड़ी कम लगती है, लेकिन उन्हें service एक्सपीरियंस बहुत ही बुरा लगा और वो चाहते हैं कि कंपनी इसे इम्प्रूव करे।
इस इशू का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है दोस्तों, वहाँ जाके आप डिटेल में इसे देख सकते हैं। वहाँ हमने लिंक भी दी है प्रदीप के वीडियो की। प्रदीप का अपना एक यूट्यूब चैनल है जहाँ वो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स और अन्य टू व्हीलर्स के बारे में रिपोर्ट करते हैं, तो आप डिटेल में उनकी इशू वहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारा आखिरी इशू इस महीने का ये है M G Z S E V को लेकर के। मिस्टर मुकेश बाला ने 15 नवंबर को 2021 को अपनी M G Z S E V खरीदी और सिर्फ छः दिन बाद 21 नवंबर को ये गाड़ी रास्ते के बीच में बंद पड़ गई और उसने एक एरर दिया क्लस्टर पे जो कहता था H V battery shut off. Mister Mukesh इस गाड़ी को service सेंटर ले गए और वहाँ उन्हें बताया गया कि पानी पानी चला गया है गाड़ी में, उसकी बैटरी में पानी भरा गया है, जिस वजह से ये बैटरी ख़राब हो गई है और उसे रिप्लेस करना होगा। जिसके लिए एमजी ने कहा है कि वो फ्लडेड एरिया में गाड़ी को ले गए थे, गाड़ी में पानी घुस गया है तो ये उनका फॉल्ट है और बैटरी रिप्लेस करने का खर्चा उन्हें ही उठाना पड़ेगा। और उन्हें एक रिप्लेसमेंट गाड़ी भी प्रॉमिस की गई थी अगर गाड़ी ख़राब होती है तो, अगर वो इस बैटरी का खर्चा लेने को तैयार होते हैं तब उन्हें रिप्लेसमेंट गाड़ी दी जाएगी। ऑफ कोर्स मिस्टर मुकेश इस आंसर से खुश नहीं थे और उन्होंने एमजी मैनेजमेंट को भी कांटेक्ट किया। तो मिस्टर मुकेश ने उन्हें अपना जीपीएस डेटा एक्सेस करने अलाउ किया ताकि वो चेक कर सके गाड़ी कहाँ कहाँ गई है और क्या कोई फ्लड रिलेटेड या फ्लडेड एरिया में तो नहीं गई है। और अगर वो प्रूफ कर सकते हैं कि उनकी गाड़ी फ्लड में गई है तो वो तैयार थे पूरी बैटरी रिप्लेसमेंट का खर्चा उठाने के लिए। उन्हें ये भी बताया गया कि एक हाई वोल्टेज कपलर था जो जनरली एक्सपोज हो जाता है वाटर को, खास करके मानसून या रेन शावर्स में, और इसके ज़रिए पानी बैटरी में एंटर हुआ होगा। तो मिस्टर मुकेश का ये पूछना है कि अगर ये गाड़ी I P sixty seven rated है, वो कपलर भी I P sixty seven rated है, तो पानी अंदर कैसे गया? शायद वो कपलर ठीक से नहीं बैठाया गया होगा या उसमें I P sixty seven rating सही नहीं होगी। तो ये दोनों का जवाब उन्हें नहीं मिला है और आ, उन्होंने खुद ने तो कोई टैम्परिंग की नहीं है इस तौर की अपनी खुद की गाड़ी ख़राब करने के लिए। तो उनके कई ईमेल्स एक्सचेंज हुए एमजी के मैनेजमेंट के साथ और मैनेजमेंट ने उन्हें कहा है और अश्योरेंस दिया है कि service सेंटर की जजमेंट फाइनल जजमेंट नहीं है, उनकी जजमेंट अभी भी पेंडिंग है और उन्हें पता लगेगा कि उनकी गाड़ी का स्टेटस क्या है। तो अभी इस इशू का स्टेटस ओपन है, टू बी रिजॉल्व है और क्योंकि उनकी ईमेल्स एक्सचेंज हुए मैनेजमेंट के साथ तो PluginIndia इस इशू को फॉलो करेगी और आप तक पहुंचाएगी कि इसमें क्या हुआ। ज़रूर इस इशू की लिंक देखिए जो डिस्क्रिप्शन में नीचे दी गई है और अपडेट्स हम यहीं पर पोस्ट करेंगे।
सो मिस्टर मुकेश ने एक वीडियो भी बनाया है जहां पर वो अपनी गाड़ी को service सेंटर में ले गए हैं, उसे ऊपर उठाकर वो देख रहे हैं कि कहां पर पानी है और उन्हें सिर्फ धूल और डस्ट मिल रही है। तो वो भी लिंक में दी गया है, आप ज़रूर देखिए ताकि आपको भी पता लगेगा कि किस तौर से कनेक्शंस और बैटरी पैक बैठाया जाता है MG ZS EV में। PluginIndia का अनुभव रहा है कि एम जी एक अच्छी कंपनी है, कस्टमर को अच्छी service देती है, तो हमें एक उम्मीद है कि यहाँ भी वो एक फेवरेबल रेजोल्यूशन ज़रूर ले आएगी, तो मिस्टर मुकेश को ऐसे ही अबैंडन नहीं कर देगी। तो दोस्तों धन्यवाद अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए। इसी के साथ इस महीने का इशू ट्रैकर समाप्त हुआ। अगले महीने फिर मिलेंगे। नमस्कार।